हलो गाईज वेलकम बैक टो माई टूट चैनल यासके मिर्शडी अवे आप सक्सेच और इसमें एकदम वायरल बहतरीन लीग पेपर हैं क्लाश टॉल्थ बाइलोजी के लिए जरूर इस वीडियो को बिल्कुल भी इस्क्रिप ना करें इससे बाहर कहीं पे नहीं आने वाला और आपके बचे एक दिन के अंदर आपको अच्छा नमबर कैच करना है बिल्कुल पुडांग सत्तर नमबर का हमारा पेपर बनेगा जो समय दिया जाएगा तीन घंटे पंदर मिनट का आपको समय दिया जाएगा और आप पूरे के पूरे प्रश्ण पढ़के ही जरूर ज आपको मिल जाएगा तो बिल्कुल भी वीडियो को इसकी ना करें पहला इसमें है हमारे कि एक प्रारूपी आवरती बीजी पराकोस में लग विजान धानों की संख्या कितनी होती है एक नमबर का प्यारे दोस्तों क्योश्ण है एक दो तीन या फिर चार जो कि आपको सही आपसरन देना होका, एक होते हैं, दो होते हैं, तीन होते हैं और फिर चार होते हैं एक नमबर का ये प्रश्ण हैगा सही आपसरन चॉइस करना इसमें चार आपसरा आपको मिलेंगे तो हमारा जो बीटी जीव होता है यह हमारा मेगा थेरियम के द्वारा होता है याद करें रहीएगा इसमें एक जाध के लाभ होता है और दूसरी जाध को लाभ नहीं होता उसे हम क्या कहते है चार आपसरा आपको मिलेगा इसपरधा कहते है या पिर सभोजिता कहते है या पिर सहोप कारिता कहते है तो इसमें जो सही आपसरा आपको देखना रहेगा नेक्स रहे वहाई पे दूसरा गखा है लीडिंग कोशिकाओ द्वारा संसलेस्तिंड वस्रावित व्रीशन हार्मोन्स का नाम लिखिए एक नंबर आपको यहाँ पे मिल लाएगा और इसी एक नंबर को आपको करना रहेगा नेक्स रहे वहाई पे हमारा परिपक कोकण में समाहित कोशिकाओ का नाम क्या है यह भी आपको एक नंबर का आपका मिल लाएगा वहाई पे गह है किसी एक क्लोनिंग समवाहक का नाम लिखिए जिसमें बिना गुड़ सुत्री नियंतर के स्वत्म रूप से जीवान कोशिका क अंदर प्रतिकृति करने की छमता होती है एक एक नंबर के रहेंक प्यारी दोस्तों का और फ्रत्ति कीस ने दिया था एक नंबर को आपको आपको करना रहेगा जो कि एक दम ही सिंपल है आप कर सकते हैं जी तरीके से अंगा हमाई पे साका हारी जीवों में अपनी आहर पूर्ति करने के लिए उप भोकता को क्या करते हैं जो साका हारी जीवों होते हैं अपनी जो आहर पूर्ति करते है और उन उपभोगता होते हैं उसे क्या करते हैं एक नमबर का आपको मिल जाएगा नेक्श में पर प्रति जयविक से आप क्या समझते हैं किनी दो प्रति जयविक के नाम लिखिए दो नमबर का रहेगा तो प्रति जयविक से आप क्या समझते हैं और वो हमारे दो प्रति प्रयोग का आरेखी नुन उपड़ कीजिए जो कि मैंने इसका वीडियो बना दिया है आप जाके सर्च करेंगे इस टैनरे मीलर का उप्योग प्रयोग जो हमारा वह आपको मिल लिया गा दो नमबर का तो मैंने इस पर आपको बना ही दिया है और वहें पर गह हमारा एक स्थल मठली मषली के जलकी जल सीव साला जो है वह उसे में रखा गया तो मठली जीवी तरह पाये या फिन नहीं म nhất लब यह है कि जो हमारी समुद्री मचली होती है उसे अलवन जल की जल जीवसाला में रखा जाये तो क्या वह मचली जीवित रह सकते हैं नहीं जो कि दो नंबर का आपको प्रश्ण रहेगा करना रहेगा नेक्षण में पे वाट्सन एम क्रिक द्वारा प्रस्तुत किये गए कुंडली डिने का माडल नामांकी चित्र बना रहेगा और यह आपको दो नंबर आपको दिया रहेगा तो वार्श्ण और क्रिक वाला जो भी थे आपका डिने कुंडलन का चित्र उसको जरूर पढ़के जाईएगा जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है नेक्षण पुर्णे से करना रहेगा इसको भी मिश नहीं करना है तृप सल नेन में शम्मिलित निव्लियाई का नाम लिखेए जो कि आपको यहां पे मिल जाएगा हमारा तीन नंबर का प्रशन हैगा तो ठीक है नेक्स यह नुबर्फिसरोप यहां एफ का होता है जो कि आपको यहां पे तीन नंबर दिलाएगा नेक्ष्ण में पे तीन नंबर का सुपोशड जील किस प्रकार काल प्रभाजन दर्साता है अनुलेखन और अंतरण आरेने टी आरेने जो कि हमारा आपको सो करना रहेगा इस पर टिपड़ी करना है ठीक है पाश्वा जीवन की क्लोनिंग और अभिव्यक्ति की प्रायोगिक चड़नों की आरेकी निरूपर प्रस्तूत करें तीन नंबर का रहेगा ठीक है ना तीन नंबर का रहेगा आपको इसको पढ़के जाना है देख लिजेगा कोलाई जैसे भीशाता है नेक्ष्ण में पे हमारा इई को जीवन में मानोजीन की क्लोनिंग और अभिव्यक्ति के प्रायोगिक चड़नों का आरेकी निरूपर प्रस्तूत करें जो कि तीन नंबर का प्यारे दोस्तों यहां पे रहेगा ठीक है ना वहीं पे हैगा हमारा है कि सोरों में इलकोहल या ड्रग के सेवन के लिए क्या प्र जो प्रदोगिकी का क्या अप्यूगता है तीन नंबर रहेगा और जो हमारे उर्वर्भ को तздा कि प्रकार से मात्र की उर्वर्ता को बढ़ाते हैं यह भी आपको तीन नंबर को वहीं पिराएगा इसको आपको पढ़के के जाना है नेक्ट पर अन्कूलनी विकिरन सिक्या के का एक उधारन दीजिए और उसका वर्णन कीजिए जो कि तीन नंबर आपको ये भी दिलाएगा प्यारे दोस्तों तो तीन तीन नंबर के हैं इसको आपको जरूर पढ़के जाना है वहीं पर है एक सो न्यूक्लियज आप क्या समझते हैं और पसु और मुर्गी के उन्नत नसल के बारे में एक एक उधारन लिखिए और अंतर प्रजनन तथा बहिर प्रजनन के बीच मुख्य अंतर को लिखिए जो कि तीन नंबर का रहेगा जनन की परिभासा दीजिए जीवों में जो जनन है जैसे कि लैंग में बहुत सारे वीदिया जैसे खंडन विधी वह कंडन वहिदी मुखलन विधि वीजालशनन विधी यह सब हमाथे हैं नेक्श्नक्र में हमारा पराग कर क्या है पुसपों में पुसपी पाध्पों में होने वाली विभिन परकार दीजिए जो पराग परागर का वरणन की इसे सिद्ध करने के लिए हरसेवत के द्वारा किये गए प्रोग का वर्ण कीजिए पास नंबर आपको दिलाएगा और इसको भी जरू आप यात के लिए पारिस्थितिक पीरेमीड क्या है संख्या और जयोभार के लिए सुच जो इस्तम्मों का उदाहन सहित वर्ण कीजिए और ये भी आपको पास नंबर दिलाएगा तो ये सवाब के लिए बहुत बहुत इंपॉर्टन क्योशन है और इसको सबको आपको पढ़के ही जाना है नेक्ष्ण में पर अमली वर्षा क्या होती है और अद्दोगी की दो संस्थानों में प्रोइक्त होने वाले इंधनों क क्या होता है लाइंगे जनन में अंतर इस्परश करना पढ़ लेजीगा ठीक है वहीं से अगर हम बात करेंगे जो लाश्ट से है आपकी हम जो बिमारियों से है तो वहाँ पर एड्स की बारे में पढ़ लिए जितने प्रति जैवी होते हमारे उससे पढ़के चले जाईएगा और यह सबाब के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है देखे जनन को मैंने आपको बताया भी था और मेंसन भी पढ़ाया भी था कि जनन पर यहां पर ड्रक के बारे में जो की सुरों में इलकोहाल या फिर ड्रक के सेवन के लिए क्यों पर एडित करता है और इसे कैसे बचा जा सकता है तीन नंबर का आएगा तो इसको भी आप ज़रूर पढ़के जाएगा वह पर जैकिस्सा जिकिस्सा और जैव पर कर लिजिए